यूट्यूब ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
करीब दो दशक के बाद हरियाणा में छात्र संघ चुनाव बहाल किए जाते हैं और उसका कहीं ना कहीं जो सहरा है इनसो अपने सिर बांधने की कोशिश करती है और अब एबीवीपी अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद जो है वो भी अपनी मांगों को लेकर इस पूरी तस्वीर में वापसी करती नजर आती है। हमारे साथ यहाँ ज़्यादा चर्चा के लिए मौजूद हैं सुनील भारद्वाज, प्रदेश मंत्री हैं एबीवीपी के। आपका स्वागत है सुनील जी।
धन्यवाद।
सुनील जी, आपकी मुहिम शुरू की गई, इंसो ने आकर बीच में कहीं ना कहीं कुछ दिन प्रदर्शन किया और अपने आ, अप, अपने पास अब क्रेडिट ले जाने की होड़ में लगी है। सबसे पहले आप इस चीज़ को कैसे देखते हैं?
देखिए, जब किसी भी मैच में लगातार जो सात बल्लेबाज हैं उन्होंने शतक बनाया हो, उसमें से और वो आउट हो गया और लास्ट में जब चार रन उस मैच को जीतने के लिए चाहिए हो और कोई खिलाड़ी अगर आकर के चार रन मार मार दे और ये कहे कि ये मैच हम मैंने जिताया है, तो मुझे लगता है कि जिन्होंने पहले शतक लगाए हैं उनका भी महत्वपूर्ण योगदान होता है, उसी के कारण से वो जीत हुई है। इसलिए अगर इनसो ये कहती है कि हमने छात्र संघ के चुनाव कराए हैं तो मुझे लगता है कि वो गलत है। और विद्या विद्यार्थी परिषद लगातार सरकारें किसी की भी रही उसमें भी विद्यार्थी परिषद ने हमेशा आंदोलन किया। और जो इनसो अभी ये कह रही है, मैं तो उसको इनसो नहीं कहता, आजकल इनेलो कहता हूँ, क्योंकि इनसो के नाम पर तो कोई छात्र नेता मुझे नजर नहीं आता, क्योंकि जितना आंदोलन अभी आप जीजीयू में देखेंगे वो भी इनेलो के विधायक और वहाँ के एमपी और वहाँ के जिला अध्यक्ष, ऐसे महिला प्रकोष्ठ की महिला अध्यक्ष, ऐसे तमाम लोगों ने किया है। तो मुझे उसको इनसो नहीं बोलना चाहिए और आपको भी नहीं, इनेलो ही बोलना चाहिए।
तो आप, आप तो आपके मतलब से कि इंसो नहीं इनेलो सब कुछ कर रही है, लेकिन वो आखिरी चार रन मारने का मौका आपके पास भी था। चार साल 2014 में लोकसभा में चुनाव, लोकसभा के चुनाव होते हैं, विधानसभा चुनाव होते हैं, दोनों ही जगह जो सरकार है बीजेपी की आती है, तो ये आखिरी चार रन आप क्यों नहीं बना पाए? चार साल आपकी सरकार रही, फिर भी क्यों देरी हुई?
देखिए, विद्यार्थी परिषद ने जो अभी आप देखेंगे कि उसके ऊपर जो कमेटी का गठन हुआ, तो वो कमेटी का गठन विद्यार्थी परिषद के जो आंदोलन हुआ उसका प्रदर्शन हुआ उसी के दम पर हुआ। और पिछले साल भी छात्र संघ की चुनाव विद्यार्थी परिषद के आंदोलन के कारण ही शिक्षा मंत्री ने घोषणा की थी, लेकिन उस समय वहाँ के हरियाणा के शिक्षा मंत्री ने अप्रत्यक्ष रूप से छात्र संघ के चुनाव घोषित होंगे या अप्रत्यक्ष रूप से छात्र संघ के चुनाव होंगे ऐसी घोषणा करी और विद्यार्थी परिषद ने उसका विरोध किया कि नहीं, हमें अप्रत्यक्ष रूप से छात्र संघ चुनाव नहीं चाहिए, हमें प्रत्यक्ष रूप से छात्र संघ चुनाव चाहिए। तो उसको लेकर के कमेटी बनी, उस कमेटी की रिपोर्ट आनी थी और निश्चित रूप से छात्र संघ के चुनाव होने ही थे, तो उसमें ऐसा कोई विषय नहीं है।
लेकिन ले, लेकिन कहीं ना कहीं 2014 से पहले जिस तरह से एबीवीपी की तरफ से आंदोलन किया जाता था छात्र संघ चुनाव को लेकर, 2014 के बाद वो उतना देखने को नहीं मिला। क्या वजह रही कि सत्ता में अपनी सरकार थी?
नहीं नहीं, विद्यार्थी परिषद की कोई सरकार नहीं है। विद्यार्थी परिषद सिर्फ छात्रों का एक मात्र संगठन है। और मैं बता देना चाहता हूं कि विद्यार्थी परिषद ने ही सबसे पहले चवालीस सूत्रीय मांग, वो मेरे पास है, चवालीस सूत्रीय मांग जो ये है, ये हमने सबसे पहले मुख्यमंत्री को दिया।
जी जी लेकिन आपने दिया, लेकिन इन चार सालों में कितना उस पर काम हुआ?
तो
क्या आपने कभी उसका फॉलोअप करने की कोशिश की? कितना काम हुआ, कितना नहीं हुआ?
देखिए, लगातार जब सीट वृद्धि का विषय था, नए कॉलेज खोलने का विषय था, महिला सुरक्षा का विषय था, ऐसे तमाम विषयों को लेकर के सरकार ने कदम उठाए हैं। आप चाहे वो महिला थानों का विषय हो, चाहे नए कॉलेज खोलने का विषय हो, ऐसे कुछ किया है। लेकिन जितनी हमारी मांगे थी वो पूरी पूरी नहीं हुई हैं। और हमारा सिर्फ छात्र संघ चुनाव मुद्दा नहीं था, हमारे छात्रों से जुड़ी हुई तमाम बातें भी थी जिनको लेकर के हम आंदोलन करना चाहते थे। और आज भी विद्यार्थी परिषद सिर्फ छात्र संघ चुनाव नहीं तो बाकी जो मुद्दे हैं उन सब पर भी बात होनी चाहिए। फिर चाहे यूजी में सेमेस्टर सिस्टम बंद हो, चाहे जो रिक्त पड़े हुए अध्यापक और गैर शिक्षकों के जो पद हैं वो भरे जाएं, फिर चाहे जितने कॉलेज और स्कूलों में प्रिंसिपल नहीं हैं उनके रक्त जो पद हैं वो भरे जाएं। ऐसे ग्रामीण क्षेत्र से आने वाली छात्राओं के लिए
कई ऐसे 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 कई मुद्दे हैं, कई मांगे हैं आपकी, लेकिन अक्सर देखा गया है कि लोग भी ये समझते हैं कि जो एबीवीपी है वो बीजेपी को सपोर्ट करती है, तो ऐसे में अपनी ही सरकार को घेरना कहाँ तक जायज़ है, या फिर जो लोग समझते हैं उसमें कितनी सच्चाई है?
देखिए, लोग कुछ भी समझें, लेकिन कभी विद्यार्थी परिषद ने कहा है क्या भाजपा हमारी सरकार हमारी सरकार है, हमारी पार्टी है, या भाजपा के किसी नेता ने ऊपर से कहीं कहा है क्या एबीवीपी हमारा छात्र विंग है? ऐसा नहीं है। ऐसा तो फिर समाज में कुछ बनाया जाता है कुछ चीज़ों को।
लेकिन लेकिन इस बात से शायद आप भी इनकार नहीं करेंगे, अभी केंद्र में इतने मंत्री हैं, रविशंकर प्रसाद की बात हो, जेपी नड्डा की बात हो, बहुत से ऐसे मंत्री हैं जो कि छात्र संघ चुनाव से निकल कर आए हैं और एबीवीपी का हिस्सा रहे हैं।
हाँ, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि विद्यार्थी परिषद और भारतीय जनता पार्टी, चाहे विश्व हिंदू परिषद हो, चाहे वनवासी कल्याण आश्रम हो, जितने भी संगठन हैं वो एक राष्ट्रवादी छात्र संगठन है और इसलिए हम सब भी राष्ट्र के बारे में चिंतन करते हैं, भारतीय जनता पार्टी भी राष्ट्र के बारे में चिंतन करती है, इसलिए हमारे लोगों की जो विचारधारा है वहाँ मिलती है।
विचारधारा मिलती है, लेकिन अब चार साल बाद, आप चालीस सूत्रीय जो मांग थी, आप चालीस सूत्रीय मांग थी आपकी, आपने 2014 में दी, लेकिन चार साल बाद अब याद आया कि हाँ वो पूरी नहीं हुई है सारी मांगे।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। देखिए, जब सीट वृद्धि का विषय आया तो हमने सीट वृद्धि को लेकर के आंदोलन किया। ऐसे महिलाओं के सुरक्षा का विषय आया तो हमने क्या नाम उसको लेकर के आंदोलन किया, और ऐसे अध्यापक नहीं थे तो हर कैंपस में हमारे उसको लेकर के आंदोलन हुआ है। तो ऐसा नहीं कह सकते कि नहीं किया है हमने। हर ऐसा नहीं कि हम इन्हें मतलब दूसरी पार्टी की तरह विधायकों को ला करके उनसे आंदोलन कराते हैं, हम कैंपस में पढ़ने वाले छात्र की समस्या बता करके और उसी से आंदोलन कराते हैं, इसलिए हम कैंपस में आंदोलन करते हैं।
लेकिन आखिरी सवाल आपसे करना चाहूँगा, क्या इसको समझा जाए कि अभी लोकसभा चुनाव भी आने वाले हैं और साथ ही साथ हरियाणा में विधानसभा चुनाव भी दस्तक देने वाले हैं, तो क्या उसी को लेकर ये सारी स्ट्रेटजी बनाई जा रही है, ऐसा समझा जाए?
देखिए, अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद को ना तो लोकसभा का चुनाव लड़ना है ना विधानसभा का चुनाव लड़ना है। चुनाव जिनको लड़ना है उनको लड़ना होगा, हमें तो सिर्फ छात्रों के लिए काम करना है और इसलिए पार्टी किसी की भी आए, सरकार किसी की भी आए, अगर छात्रों के हितों की बात करेगी तो हम अच्छा है, नहीं करेगी तो सरकार किसी की भी आए हम उसके खिलाफ झंडा उठा करके आंदोलन करेंगे, प्रदर्शन करेंगे और अपनी मांग जो है हमारी उनको मनवाएंगे।
लेकिन सवाल मेरा आखिरी था, लेकिन आपके जवाब से एक सवाल और निकलता है कि आपने कहा है कि एबीवीपी कभी किसी का पक्ष नहीं लेती है, लेकिन इस बात से आप इनकार नहीं कर सकते कि युवाओं का ये देश है और कहीं ना कहीं आप भी वोट डालने ज़रूर जाते होंगे, और एक ही पेड़ की दो शाखाएं हैं, बीजेपी और एबीवीपी, तो क्या अपने ही पेड़ में कहीं ना कहीं सेंध लगाएगी एबीवीपी?
देखिए, वोट डालने का अधिकार हर इस देश के नागरिक को है, वो वोट कहीं भी डालेगा। मैं कहाँ वोट डाल करके आता हूँ तो ये सार्वजनिक करने का विषय नहीं है। जहाँ मेरा मन है मैं वहाँ वोट डालता हूँ, तो उसमें जिसको जहाँ लगता है वो वोट डालता है और वोट हर किसी को डालना चाहिए।
चलिए, और 28 मार्च को आप कोई प्रदर्शन करने वाले हैं, वो क्यों, अब प्रदर्शन करने की नौबत क्यों आई, वो भी फिर से बीजेपी के खिलाफ?
हाँ जी, देखिए मैंने नहीं, बीजेपी के खिलाफ नहीं है, वो सरकार के खिलाफ है। सरकार किसी की भी आएगी, छात्रों की जो हितों की बात नहीं करेगा, हम उसके खिलाफ आंदोलन करेंगे। ठीक है, ऐसे जितनी बातें बताई, छात्र संघ चुनाव की घोषणा करी है लेकिन उसके लिए कोई ब्लूप्रिंट नहीं है। फिर जो मैंने आपको बातें बताई, चाहे सेमेस्टर सिस्टम का विषय हो, फिर चाहे अध्यापकों की नियुक्ति का विषय हो, महिलाओं की सुरक्षा का विषय हो, बसों का विषय हो, ऐसे तमाम विषय हैं, उन सब पर कोई संज्ञान नहीं हो रहा है। इसलिए विद्यार्थी परिषद कोई पार्टी को बुला करके ऐसे आंदोलन नहीं करेगा, तो इसलिए हमने उसमें एक चरणबद्ध तरीके से आंदोलन किया है। और उसमें जो मैंने कहा कि हम छात्रों के दम पे आंदोलन लड़ते हैं, तो इसलिए सबसे पहले विद्यार्थी परिषद 19 मार्च से लेकर के 21 मार्च तक हर कैंपस में, चाहे विद्यालय महाविद्यालय हो, विश्वविद्यालय हो, वहां पर हस्ताक्षर अभियान करेगा। और उसके बाद उन सब हस्ताक्षर अभियान को 22 मार्च को जितने भी विधायक हैं, कोई पार्टी का वो मंत्री है, उन सबको हम वो ज्ञापन देंगे। और उस ज्ञापन के बाद फिर एक एक दिन के बाद, ऐसे तेईस तारीख है, चौबीस तारीख को विद्यार्थी परिषद एक सद्बुद्धि यज्ञ कि हमने चार साल पहले आपको एक मेमोरेंडम दिया था, आपको भगवान ने शायद बुद्धि नहीं दी और आप दुनिया भर के आयोग और सब कुछ बनाने में लगे हुए हैं, लेकिन शिक्षा के ऊपर आपका ध्यान नहीं है। और मैं कहना भी चाहता हूँ कि अगर इस भारत का भला हो सकता है तो शिक्षा से ही हो सकता है। जो बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने भी कहा कि शिक्षा वो शेरनी का दूध है, जो पिएगा वो दहाड़ेगा। और इसलिए अगर इस देश का युवा दहाड़ना चाहता है तो फिर उसको शिक्षा रूपी जो शेरनी का दूध है वो पीना पड़ेगा। और इसलिए विद्यार्थी परिषद की ये डिमांड है, और अगर वो पूरी नहीं हो रही है तो 24 तारीख को ऐसे हम सद्बुद्धि यज्ञ करेंगे। और तब भी इनको बुद्धि नहीं आती है तो 28 मार्च को प्रदेशव्यापी हर जिला केंद्र पर अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद एक छात्र आंदोलन, छात्र प्रदर्शन करेगा।
तो बिल्कुल प्रदर्शन की तैयारी जो है एबीवीपी की तरफ से तैयार आ, कर ली गई है, जो पूरी रूपरेखा है वो बना ली गई है। अब देखना ये होगा कि इंसो जिस तरह से पीठ थपथपा रही है, अब जिस तरह से इन्होंने पहले अपनी चालीस सूत्रीय जो मांग दी थी सरकार को, उसको लेकर के, क्योंकि सरकार ने पूरी तरह से वो मांगे नहीं मानी हैं, अब एबीवीपी दोबारा मैदान में उतरने वाली है और प्रदर्शन करेगी, सरकार को घेरने की कोशिश करेगी। लेकिन छात्रों का इस पूरे प्रदर्शन से, इस पूरे प्रकरण से क्या कुछ फायदा होगा, ये तो आने वाला समय ही बताएगा। फिलहाल के लिए इतना ही। कैमरा पर्सन अनिल के साथ ठाकुर अमनदीप सिंह, Khabrain Abhi Tak, चंडीगढ़।